Okay, once again welcome all of you. तो हमने <clears throat> आपको कल एक्सरसाइज 2.2 होमवर्क दिया था। आई होप सब लोगों ने कंप्लीट किया। ठीक है, खाली क्वेश्चन 4 बचा था, तो इसको अभी हम एक्सप्लेन करेंगे। देखो यहाँ पे एक्चुअली क्या दिया है, A into adjoint of A, ये प्रोडक्ट या तो उल्टा प्रोडक्ट ले लो, adjoint of A into A, इसका answer determinant of A into identity matrix इतना आता है क्या, वेरीफाई करना है। ठीक है, और वेरीफाई करने के बाद हम एक फाइनल कंक्लूजन लिखेंगे, और ये सीईटी में डायरेक्ट एज अ फॉर्मूला करके ही आपको ध्यान में रखना है। मतलब अगर मैंने आपको ये मैट्रिक्स ए दिया और आपको बोला कि A into adjoint of A क्या आएगा, तो आपको क्या करना है, स्ट्रेट इसका आंसर लेना है, determinant of A into I. तो यहाँ पे एग्जांपल दिया हुआ है, सॉल्व एग्जांपल, एग्जांपल 3। देखो मैट्रिक्स ए दिया है 1 2 3 4, हमें ये वेरीफाई करना है। तो वो वेरीफाई करने के लिए उन्होंने क्या किया, पहले एडजॉइंट फाइंड किया और फिर ए और एडजॉइंट ए का मल्टीप्लिकेशन लिया। वो मल्टीप्लिकेशन उनको minus two zero zero minus two मिला, एडजॉइंट ए इंटू ए भी वही मिला, और determinant of A into I मतलब मैट्रिक्स ए का डिटर्मिनेंट ले लो, ये माइनस टू आया और ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स, और माइनस टू से अभी बाहर जो भी नंबर रहता है मैट्रिक्स के वो सारे नंबर को मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो 1 को मल्टीप्लाई किया तो माइनस टू, यहाँ माइनस टू और जीरो इंटू माइनस टू, ये दोनों जगह जीरो आएगा। तो देखो ये हर बार ट्रू आता है, करेक्ट आता है। तो ये डायरेक्ट फॉर्मूला यूज करने का। तो अभी अगर मैंने आपको पूछा कि इसका वैल्यू क्या आएगा A into adjoint of A का, तो हम डायरेक्टली बोल सकते हैं। कैसे? हम बोल सकते हैं determinant of A into I आएगा इसका वैल्यू। सीईटी में ऐसा शॉर्टकट सॉल्व करना है। डिटर्मिनेंट ऑफ ए मतलब क्या है, इसका डिटर्मिनेंट ले लो, इस मैट्रिक्स का, मैट्रिक्स ए का डिटर्मिनेंट इनटू आई, आई का थ्री बाई थ्री आएगा, आई आइडेंटिटी मैट्रिक्स, क्योंकि ये ए भी थ्री बाई थ्री है, तो 1 0 0 0 1 0 0 0 1 ये आएगा आइडेंटिटी मैट्रिक्स। और डिटर्मिनेंट ऑफ ए वैल्यू जो है वो हमें, अ, यहाँ पे इस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट लेना है, वो डिटर्मिनेंट आप लेके देखो तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए का वैल्यू क्या आएगा, is equal to 1 into in bracket 0 minus 0 is 0 minus minus plus 1 into, uh, three three जा नाइन प्लस टू इलेवन, आ, उसके बाद plus two into determinant zero minus zero is zero, तो इलेवन आएगा। इलेवन से अंदर ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई करो मैट्रिक्स के अंदर, तो यहाँ आएगा eleven zero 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 eleven zero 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 eleven. ये डायरेक्ट आंसर आपको मिलेगा। किसका वैल्यू मिला ये? इसका adjoint of A into A, या तो इसका A into adjoint of A. ठीक है, ये हमेशा तीनों इक्वल रहते हैं, इसलिए इसको एक फॉर्मूला करके याद रखना है। जब भी आपको A into adjoint of A ऐसा मल्टीप्लीकेशन पूछा जाएगा तो आपको ऐसे सॉल्व करना है, determinant of A into I. Okay, I identity matrix, अगर capital A matrix two by two है तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स टू बाई टू आएगा, और कैपिटल ए गिवन मैट्रिक्स अगर थ्री बाई थ्री है तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी थ्री बाई थ्री आएगा। तो इसको फॉर्मूला याद रखो, ये फॉर्मूला है। तो यहाँ हम ये चाहे तो आपके नोटबुक में नोट करके लिख लेंगे, नोट करके लिख लो ये note, A into adjoint of A is equal to adjoint of A into A is equal to determinant of A into I. This is always true. ठीक है, ये हमेशा ट्रू आता है। और फिर आपको पूछा क्या जाएगा, ये प्रोडक्ट, तो डायरेक्ट इसका आंसर आपको ऐसे लेना है। मल्टीप्लिकेशन करते मत बैठो, मल्टीप्लिकेशन करने को बहुत टाइम चला जाता है, और मल्टीप्लिकेशन भी करना पड़ेगा, एडजॉइंट भी फाइंड करना पड़ेगा। तो अभी देखो बोर्ड में सॉल्व करने के लिए हमें कितने झमेले करने पड़ते हैं। देखो ये सॉल्व एग्जाम्पल देख के आपको समझ में आएगा। सी सबसे पहले आपको मैट्रिक्स दिया है, उसके उन्होंने चारों को फैक्टर फाइंड किए, वहाँ से एडजॉइंट फाइंड किया। अभी A into adjoint of A का आंसर इसको इक्वेशन वन बोला, adjoint of A into A इसको आप टू बोला, और determinant of A into I इसको थ्री बोला, और वन टू थ्री से हमें तीनों इक्वल मिल गए, minus two zero zero minus two मिले तीनों के तीनों। ऐसे ही थ्री बाई थ्री के लिए आप सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो ये क्वेश्चन मैं अभी बोर्ड के लिए सॉल्व करवा के नहीं दूँगा, ऑलरेडी सॉल्व एग्जाम्पल जैसा है वैसे ही सॉल्व करना है। तो सबसे पहले इस मैट्रिक्स का आपको क्या फाइंड करना है, एडजॉइंट। ओके, बाद में ए और एडजॉइंट का मल्टीप्लीकेशन ले लो, उसको बोलो equation one. Adjoint of A into A, A multiplication ले लो, इसको बोलो equation two. Determinant of A into I बोलो, इसको बोलो इक्वेशन नंबर थ्री। तीनों इक्वेशन देख के आपको तीनों के आंसर क्या मिलेंगे, अभी हमने निकाला था, क्या मिलेगा, eleven zero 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 eleven zero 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 eleven, यही आंसर मिलेगा तीनों का। बस हम बोल सकते हैं from one two three all this three are equal. तो ये चार मार्क का क्वेश्चन है, मैं सॉल्व करवा के नहीं दूँगा, आपको समझ में आया होगा। सॉल्व एग्जाम्पल है, वैसा ही थ्री बाई थ्री का आप सॉल्व करो। ठीक है, आज का होमवर्क है मिसलेनियस एक्सरसाइज टू ए। ये पूरा होमवर्क है बेटा, ये इसमें, इसमें जो भी डाउट आते हैं आपको, ठीक है, ये सारे हम संडे को डिस्कस करेंगे। तो ये पूरे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। देखो टोटल हमारे ट्वेंटी क्वेश्चन है। ओके, ट्वेंटी क्वेश्चंस, उसमें से मैं कोई भी क्वेश्चन अभी नहीं ले रहा हूँ क्लास में, आप ट्राई करो, सारे के सारे आ जाते हैं तो बहुत अच्छा, नहीं आते हैं तो संडे को डाउट पूछना है। Okay, next miscellaneous exercise two A is today's homework. Okay, application of matrices आज हम स्टार्ट करेंगे। अभी मैट्रिक्स का एप्लीकेशन जो है हम लीनियर इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए यूज करते हैं इसको। जैसे linear equations in two variable अगर होंगे तो वहाँ two by two matrix use होता है, और linear equations in three variable होंगे। दो वेरिएबल कौन कौन से लेते हैं जनरली हम, एक्स और वाई। तो ये ऐसे क्वेश्चन तो आपने वैसे तो, अ, टेंथ स्टैंडर्ड में भी सॉल्व किए हैं और एलेवेंथ में भी सॉल्व किए हैं, लेकिन अभी मैट्रिक्स का यूज करके सॉल्व करने हैं। एलेवेंथ में आपने डिटर्मिनेंट का यूज करके क्रैमर्स रूल से सॉल्व किए हैं, याद आ रहा होगा। X is equal to d x upon d, y is equal to d y upon d, z is equal to d z upon d. Okay, अभी लेकिन हमें मैट्रिक्स का यूज करना है और एक्स और वाई के वैल्यू फाइंड करने हैं। ये टू दो वेरिएबल वाला होगा तो ऐसे दो इक्वेशन आएँगे, तीन वेरिएबल वाले तो ऐसे तीन इक्वेशन आएँगे। देखो ये तीन इक्वेशन है, A one x plus B one Y plus C one Z equals to D one, मतलब तीन वेरिएबल एक्स वाई जेड है, उनके वैल्यूज हमें फाइंड करने हैं जो इन तीनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करते हैं। In short application of matrix जो है उसमें हमें लीनियर इक्वेशन सॉल्व करने हैं, linear equations in two variable और linear equations in three variable. अभी इसके दो मेथड है, पहला मेथड है Method of Inversion, दूसरा है Method of Reduction। Method of Inversion थोड़ा सा लेंदी है लेकिन आसान है, मेथड ऑफ रिडक्शन थोड़ा अच्छा है, फास्ट हो जाता है इससे। ओके, तो इन दो मेथड का हम एक एक क्वेश्चन लेंगे ताकि आपको ये दोनों मेथड अच्छे से समझ में आए। आज हमारा गोल है कि Method of Inversion सीखे अच्छे से। So now you can give the next heading. Okay, let us discuss now <clears throat> Method of Inversion. बहुत इजी मेथड है। अब हमें एक्चुअली इस क्वेश्चन को अगर ये सीईटी में आता है ऐसा, देखो क्वेश्चन कैसा आएगा, Solve the equations by the method of inversion. तो यहाँ पे जो दो इक्वेशन दिए हैं, तो ये दोनों इक्वेशन है two x plus five y equal to one, three x plus two y equal to seven. अगर ये सीईटी में ऐसा इतना आसान क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन फिर भी आया तो क्या करने का, सीधे सीधे ऑप्शन में जो एक्स और वाई के वैल्यूज दिए हैं वो दोनों इक्वेशन में डाल के देखो, दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे तो डायरेक्टली आंसर मिल जाएगा। समझ में आया? तो सीईटी में डायरेक्ट आप ये ऐसे इतने इजी क्वेश्चन नहीं आएँगे वैसे भी, लेकिन आप डायरेक्ट सॉल्व करो जब ऐसे इक्वेशन पूछेंगे। दो वेरिएबल वाले इक्वेशन आ सकते हैं या तो फिर ऐसे तीन वेरिएबल वाले तीन इक्वेशन दिए रहेंगे, तो ऑप्शन में जो भी एक्स वाई जेड के वैल्यूज है वो उठा के तीनों इक्वेशन में डाल के देखो, तीनों तीनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करने वाले जो एक्स वाई जेड के वैल्यूज है वही हमारा आंसर रहेगा। सॉल्व मतलब क्या? सॉल्व मतलब एक्स वाई जेड के ऐसे वैल्यू फाइंड करो जो तीनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करेंगे। मतलब इक्वेशन में मैंने एक्स वाई जेड डाला तो मुझे तीनों में आर एच एस यही मिलेगा फोर जीरो टू। ओके, यहाँ पे अभी सॉल्व हमें करना है इसको बोर्ड मेथड से, जो कि है Method of Inversion। तो इसके स्टेप्स मैं बताता हूँ। इसके पहले चार पाँच स्टेप्स जो है वो हर एक क्वेश्चन में सेम रहते हैं, तो वो चार पाँच स्टेप्स आप, आ, आपको लिखने हैं। और ये क्वेश्चन हर साल आता है, आ, या तो Method of Inversion से या मेथड ऑफ रिडक्शन से, एक क्वेश्चन तो जरूर आता है इन्वर्जन से। तो इसीलिए आप <clears throat> आपको याद रखना है, ये फोर मार्क के लिए हर साल आता है, तीन वेरिएबल वाला, एक्स वाई जेड वाला, ये वाला ऐसे। हाँ, कभी-कभी हो सकता है कि वो Method of Inversion से आए या मेथड ऑफ रिडक्शन से आए, लेकिन बोर्ड में आता ही है ये एक्स वाई जेड का यूजिंग मैट्रिक्स सॉल्व करने के लिए चार मार्क के लिए फिक्स आता है। तो अभी इसका तरीका देखेंगे हम कैसे सॉल्व करने हैं। तो ये सॉल्व एग्जाम्पल तो मैं बाद में बताऊँगा ही, आ, उसके पहले हम डायरेक्टली अभी जो एक्सरसाइज के क्वेश्चन है Method of Inversion वाले वो लेते हैं, और उसके बाद मेथड ऑफ रिडक्शन वाले भी लेंगे। देखो, तो पहला क्वेश्चन है solve the following equation by inversion method. ये दो वेरिएबल वाले हैं, इसमें से एक क्वेश्चन मैं आपको सॉल्व करवा के देता हूँ। और फिर रिडक्शन वाले जो है ये भी दो वेरिएबल वाले हैं, और तीन वेरिएबल वाला जो है उसके लिए ये वर्ड प्रॉब्लम दिए हैं। तो वर्ड प्रॉब्लम से हमें पहले उसको वर्ड प्रॉब्लम को इक्वेशन में कन्वर्ट करना पड़ेगा, और इक्वेशन को हमें यूजिंग मैट्रिक्स जो है, या तो इन्वर्जन मेथड यूज करो या रिडक्शन मेथड यूज करो, एक्स वाई जेड के वैल्यूज फाइंड करने। ऐसे टाइप के क्वेश्चन आते हैं और ये आखिरी का एक्सरसाइज है इस चैप्टर का, एप्लीकेशन ऑफ Matrices. तो इन्वर्जन मेथड से सॉल्व करेंगे पहले टू बाई टू वाले, मतलब दो वेरिएबल वाले। So let us give the heading exercise. अच्छा ठीक है, पहले हेडिंग दे दो Method of Inversion. ठीक है, तो हम डायरेक्टली क्वेश्चन ले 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 रहे एक्सरसाइज का, एक्सरसाइज 2.3 क्वेश्चन 1 का हम लेंगे आ, ये सेकंड क्वेश्चन 1 सेकंड। ठीक है, सेकंड इसीलिए ले रहे हैं क्योंकि उसमें आ, ये निगेटिव है, इसलिए थोड़ा सा आपको डिफिकल्ट जा सकता है। X plus y is equal to 4 पहला इक्वेशन, दूसरा equation two x minus y is equal to 5। इसको सॉल्व करना है। देखो इस इक्वेशन को तो आपने टेंथ स्टैंडर्ड में भी सॉल्व किया था, डायरेक्टली आप इन दोनों इक्वेशन को ऐड करो। Okay, pair of linear equations in two variable याद आया, साइमल्टेनियस इक्वेशन, तो वैसे भी सॉल्व करके आंसर निकाल सकते हैं, लेकिन वो सीईटी में करो। यहाँ पे हमें क्लियरली पूछा गया यूजिंग Method of Inversion. तो Method of Inversion क्या है वो पहले डिस्कस करेंगे। तो solution, see Method of Inversion का ये है कि आप हमेशा ये जो दो वेरिएबल है इन वेरिएबल के कोएफिशिएंट का एक मैट्रिक्स बनाओ। ओके, इसीलिए मैं क्या करता हूँ, इस इक्वेशन को, सेकंड इक्वेशन को यहाँ लिखता हूँ नीचे। लिखते वक्त ऐसा लिखा करो ऐसे two x minus y is equal to five. Okay, तो अभी Method of Inversion में क्या होता है कि हम कोएफिशिएंट का एक मैट्रिक्स बनाते हैं, बाद में एक वेरिएबल का मैट्रिक्स आता है और एक कांस्टेंट का मैट्रिक्स आता है। तो वो कैसे आता है वो यहाँ पे सॉल्ड एग्जांपल में दिया है, वो एक बार देख लेते हैं। सी Method of Inversion में <clears throat> फॉर एग्जांपल ये टू बाई टू वाला हमें सॉल्व करना है ये क्वेश्चन। तो क्या करते हैं देखो, सबसे पहले जो भी गिवन दोनों इक्वेशन है उनको हम मैट्रिक्स में ऐसे लिखते हैं। पहला मैट्रिक्स जो है वो अगर दो वेरिएबल है तो टू बाई टू आएगा, ठीक है। और इसमें आप देख पा रहे हैं कि 2 5 3 2 ये चार एलिमेंट है। ये क्या है, पहले इक्वेशन में x का कोएफिशिएंट 2 और y का कोएफिशिएंट 5, ये पहले रो में लिखने हैं। और दूसरे रो में 3 2, x का कोएफिशिएंट 3 और y का कोएफिशिएंट 2। समझ में आया?
तो बस ये हो गया पहला मैट्रिक्स। बाद में दूसरा मैट्रिक्स रहता है टू बाय वन का। टू बाय वन मतलब इसमें दो रो और एक कॉलम रहेगा। इसमें हम दो वेरिएबल लिखते हैं एक्स और वाई। इज इक्वल टू तीसरा मैट्रिक्स आएगा ये कॉन्स्ट कांस्टेंट वन सेवन। अभी देख के ही पता चल रहा है कि पहला टू बाई टू का है, ये टू बाय वन का है, ये टू बाय वन का है, तो मल्टीप्लिकेशन लेने के बाद फाइनल आंसर भी टू बाय वन का ही आएगा। आपको याद है ये इलेवन स्टैंडर्ड में आप पढ़े हैं ना, पहला मैट्रिक्स टू बाई टू का, दूसरा मैट्रिक्स टू बाय वन का, तो मल्टीप्लिकेशन हम इनको मल्टीप्लाई कब कर सकते हैं, जब पहले के नंबर ऑफ कॉलम और दूसरे के नंबर ऑफ रोज अगर सेम है तो मल्टीप्लाई कर सकते हैं। और मल्टीप्लिकेशन का ऑर्डर क्या आता है, ये दूसरा, ये टू बाय वन, ठीक है, तो इसीलिए आंसर भी टू बाय वन आएगा। इसमें अभी ये जो पहला मैट्रिक्स लिखा हमने उसको हम बोल सकते हैं मैट्रिक्स ऑफ कोएफिशिएंट्स। सारे कोएफिशिएंट है ना, पहले कॉलम में एक्स के कोएफिशिएंट, दूसरे कॉलम में वाई के कोएफिशिएंट, उसको हम नाम देते हैं कैपिटल ए। वेरिएबल वाला जो मैट्रिक्स है उसको हम नाम देते हैं हमेशा कैपिटल एक्स, एक्स वाई। और ये जो कांस्टेंट टर्म वाले जो वाला जो राइट हैंड साइड में मैट्रिक्स है वो है, उसको नाम दिया हमने कैपिटल बी। ये स्टैंडर्ड यही नाम देते हैं हर बार हमेशा हम, ए एक्स और बी। और हमें यहाँ पे फॉर्मूला मिला A X is equal to B. अभी ये जो X equal to B formula मिला उसको हमें प्री मल्टीप्लाई करना है by A inverse. Pre multiply मतलब पहले मल्टीप्लाई करो। ए जो है इस ए को कैंसिल करने के लिए ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करो। तो ए इनवर्स से अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ए इनवर्स प्री मल्टीप्लाई मतलब पहले मल्टीप्लाई करो, पोस्ट मल्टीप्लाई मतलब बाद में करो। मतलब ये ए एक्स है ना, इसको अगर मैंने ऐसे मल्टीप्लाई किया ए इनवर्स से तो इसको बोलते हैं प्री मल्टीप्लाई, और इस ए एक्स को हमने ऐसे ए इनवर्स से मल्टीप्लाई किया तो इसको बोलते हैं पोस्ट मल्टीप्लाई। प्री मल्टीप्लाई मतलब पहले मल्टीप्लाई करो ऐसे लेफ्ट में, लेफ्ट से, ओके। तो ए इनवर्स से मल्टीप्लाई किया हमने दोनों साइड, तो राइट हैंड साइड में ए इनवर्स इंटू बी आएगा। इस इक्वेशन को ए इनवर्स से दोनों साइड मल्टीप्लाई किया, A inverse into A into X is equal to A inverse into B. A inverse A, इसका आंसर आई आएगा, आइडेंटिटी मैट्रिक्स आपको याद है। आई इंटू एक्स फिर से एक्स आएगा, तो एक्स का वैल्यू क्या आया, ए इनवर्स इंटू बी, और हमें एक्स का ही वैल्यू चाहिए, एक्स का वैल्यू मतलब वेरिएबल एक्स और वाई चाहिए, समझा। तो ये चार पांच स्टेप जो है यही स्टेप हमें करने हैं। तो इसके लिए हमें पहले क्या जरूरी क्या है, ए इनवर्स फाइंड करना पड़ेगा। इनवर्स फाइंड करेंगे तभी तो उससे मल्टीप्लाई करेंगे दोनों साइड। क्लियर? तो इन्होंने यही किया और फाइनल आंसर जो है वो आपको पता ही है, x is equal to A inverse into B. बस ए इनवर्स इंटू बी लिख डालो और जो भी आंसर आता है वो ऐसा मैट्रिक्स आएगा टू बाय वन का, तो उसमें पहला एक्स का वैल्यू थ्री रहेगा, वाई का वैल्यू ये माइनस वन आएगा। समझ में आया? और थ्री बाई थ्री के केस में ये पहला कोएफिशिएंट वाला मैट्रिक्स थ्री बाई थ्री आएगा, पहले कॉलम में एक्स के कोएफिशिएंट वन टू वन पहले कॉलम में, वाई के कोएफिशिएंट दूसरे कॉलम में माइनस वन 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 ये, और वन माइनस थ्री वन ये जेड के कोएफिशिएंट तीसरे कॉलम में। यहाँ कैपिटल एक्स जो है वो एक्स वाई जेड आएगा और कैपिटल बी जो है वो four zero two, right hand side के जो भी कांस्टेंट है वो आएँगे इसमें। फिर से वही स्टेप ए इनवर्स से मल्टीप्लाई करो, A X equal to B formula हो गया, इसको ए इनवर्स से मल्टीप्लाई किया तो I into X equal to A inverse into B, X is equal to A inverse into B. अभी ए इनवर्स फाइंड करो बाय यूजिंग एडजॉइंट मेथड और इनवर्स से बी को मल्टीप्लाई करो तो एक्स मिल जाएगा। एक्स वाई जेड जो है उसके तीन वैल्यूज मिल गए, ऐसे आंसर आ जाता है। समझ में आया होगा सबको? तो यही स्टेप्स हम यूज करेंगे अभी इसको सॉल्व करने के लिए। So let us solve the question from exercise 2.3 by method of inversion. यहाँ ये थर्ड वाला, सॉरी सेकंड वाला क्वेश्चन हम सॉल्व कर रहे हैं। तो ये है, तो इसको हम कैसे एक्सप्रेस करते हैं, पहले लिखेंगे, ओके, लिखते वक्त आप पहले ऐसा लिखो, एक लाइन लिखना पड़ेगा क्योंकि बोर्ड एग्जाम में, सब्जेक्टिव एग्जाम में लिख रहे हैं। <clears throat> Above equation can be written as, इन, इनको ऐसा लिख सकते हैं कि पहले कॉलम में x का कोएफिशिएंट, दूसरे कॉलम में y का कोएफिशिएंट, दूसरा मैट्रिक्स आता है यहाँ पे x y is equal to यहाँ constant four five, and that is करके लिखो a x equal to b. समझा ना? ए कैपिटल ए कहाँ क्या है यहाँ पे, where, where capital A is equal to matrix one one two minus one, capital X is equal to X Y और capital B is equal to four five. Clear? अभी ए एक्स इक्वल टू बी ये जो इक्वेशन है यहाँ पे लिखो pre multiply, pre multiply by A inverse. Pre multiply करेंगे तो यहाँ मिलेगा A inverse into A X is equal to A inverse into B.
A inverse into A का आंसर आता है I, I X is equal to A inverse into B, और आई मतलब वन जैसा ही काम करता है, वन इंटू एक्स एक्स आएगा। So therefore X is equal to A inverse into B. इसका मतलब हमें एक्स अगर चाहिए, मतलब एक्स और वाई के वैल्यू चाहिए, तो पहले ए इनवर्स फाइंड करना पड़ेगा, और बी तो हमें पता ही है, ये बी है, तो ए इनवर्स पहले फाइंड करो। अभी मैट्रिक्स ए जो है ये है one one two minus one, इसका इनवर्स हम एडजॉइंट मेथड से फाइंड करेंगे। So we have, we have capital A is equal to matrix A दिया हुआ है one one two minus one, इसका ए इनवर्स फाइंड करना है, तो ए इनवर्स फाइंड करने के लिए एडजॉइंट मेथड यूज करो, वो आसान है। तो पहले को फैक्टर फाइंड करते हैं हम, पहला को फैक्टर रहेगा, <clears throat> देखो एक, एक चीज याद ही रखो, इसका और इसका को फैक्टर माइनर लेने के बाद निगेटिव आता है, ठीक है ना। ये वन है, वन का को फैक्टर आएगा minus one raise to one plus one into minus one, minor क्या आएगा इसका माइनस वन, तो ये आ जाएगा minus one. A one two मतलब ये वन, वन का रो कॉलम हटा दो तो माइनर आएगा टू और माइनस वन का पावर आएगा one plus two, negative two आएगा। बाद में A two one minus one raise to two plus one into ये वन आएगा इसका माइनर और ये निगेटिव वन आएगा आंसर को फैक्टर का। ए टू टू का को फैक्टर आप ही बोलो, A two two minus one raise to two plus two into इसका माइनर वन है तो ये प्लस वन आएगा बस। देयरफॉर एडजॉइंट ऑफ ए क्या मिलेगा, adjoint of A minus one minus two, पहले रो के पहले कॉलम में लिखो को फैक्टर, दूसरे रो के दूसरे कॉलम में लिखो, ए हुआ एडजॉइंट ऑफ ए। बाद में ए इनवर्स का फॉर्मूला क्या है, one upon determinant of A into adjoint of A, तो डिटर्मिनेंट भी फाइंड करना है, तो मैं यहीं पे साइड में डिटर्मिनेंट भी फाइंड कर लेता हूँ। So determinant of A is equal to one one two minus one which is minus one minus of two is equal to minus three not equal to zero, therefore A inverse exist. आप चाहे तो डिटर्मिनेंट पहले फाइंड करो और बाद में एडजॉइंट फाइंड करो, मतलब ये पहला स्टेप और उसके बाद ये दूसरा स्टेप। समझ में आया सबको? और अभी क्या करना है, now let us find out A inverse. Therefore A inverse is equal to 1 upon determinant of A into adjoint of A. 1 upon determinant मिला minus three into adjoint है minus one minus one minus two one, बस ये मिल गया ए इनवर्स। हमें x का वैल्यू चाहिए, कैपिटल X, कैपिटल X दिया हुआ है A इनवर्स इंटू बी, ये फॉर्मूला लिखो अभी अगले स्टेप में।
So therefore we have x is equal to A inverse into B. A inverse का वैल्यू मिला one upon minus three into adjoint of A. Adjoint क्या मिला? Minus one minus one minus two one, ठीक है। और बी का वैल्यू क्या था? फोर फाइव, तो बी मैट्रिक्स बी के जगह फोर फाइव डाल दो। पहले अभी क्या करो, इन दोनों मैट्रिक्स का मल्टीप्लिकेशन ले लो, बाद में वन अपॉन थ्री से हम डिवाइड करेंगे, वन अपॉन माइनस थ्री। तो यहाँ मल्टीप्लिकेशन लेना है, तो पहला रो पहला column minus four minus five, ये पे एक एलिमेंट आएगा, और दूसरा एलिमेंट दूसरा रो पहला column minus eight minus two into four minus eight one into five plus five. तो मैट्रिक्स में आएगा माइनस नाइन माइनस थ्री। अभी माइनस थ्री से डिवाइड करो, क्योंकि वन अपॉन माइनस थ्री है ना बाहर, माइनस थ्री से डिवाइड किया तो ये प्लस थ्री आएगा और ये वन आएगा, ठीक है। ये मिला कैपिटल एक्स। लेकिन कैपिटल एक्स क्या था? कैपिटल एक्स क्या था? Very good, capital X, but capital X is nothing but X Y which is equal to 3 1. So therefore we can write x is equal to 3, sorry 3 1. Therefore x is equal to 3 and y is equal to 1. बस हो गया। तो ये फॉर्मूला आता है x is equal to A inverse into B, ये याद रखो, डायरेक्ट इनवर्स फाइंड करो और उसको b के साथ मल्टीप्लाई करो। B मतलब क्या? ये कांस्टेंट वाला matrix four five right hand side में जो रहते हैं, ओके। ये टू बाई टू का हमने बताया अभी जो एक्सरसाइज में था। अभी थ्री बाई थ्री का आपको बुक से ही बता देता हूँ, आपको समझ में आ जाएगा Method of Inversion से। देखो बुक में ये थ्री बाई थ्री का ऑलरेडी इन्होंने सॉल्व करवा के दिया है। Solve the following equation by method of inversion. तो थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स यहाँ कोएफिशिएंट आएँगे, पहले कॉलम में एक्स का, दूसरे कॉलम में वाई का, तीसरे कॉलम में जेड का। मैट्रिक्स एक्स, एक्स वाई जेड आएगा, मैट्रिक्स बी फोर जीरो टू सारे कांस्टेंट। बाद में pre multiply by A inverse, ये चार स्टेप एज इट इज आते हैं। A inverse into A, I into X, X equal to A inverse B. A inverse find करो एडजॉइंट मेथड से, और ए इनवर्स इंटू बी, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन ले लो, इस टेन से डिवाइड करो तो एक्स वाई जेड के वैल्यूज मिल जाते हैं। तो ये हुआ Method of Inversion. मैंने टू बाई टू वाला एग्जांपल सॉल्व करके दिया, थ्री बाई थ्री वाला डायरेक्ट बुक में से एक्सप्लेन किया। अभी ये मेथड आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। अगले लेक्चर में देखेंगे method of reduction. Thank you very much.